राधे राधे जी, जय माता दी, सभी को प्रणाम। कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सब लोग खुश होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। तो जी बस ये है लास्ट डे हमारे जो अष्टमी का व्रत का। तो ये रात का टाइम और मैं ना शाम मतलब रात का नहीं, शाम का टाइम है। तो जी कैसे गए आप सभी के नवरात्रे और कैसी चल रही है? मतलब किसी के यहाँ तो अष्टमी पूज गई होगी, किसी के यहाँ नवमी मतलब कल पूजेंगी। तो मैं यहाँ पर अपने लिए, अपनी कन्याओं के लिए ले आई हूँ ये बालों में लगाने के बड़े फैंसी से रबड़ बैंड, बहुत अच्छे लगे मुझे, थोड़े फैंसी हैं पर मैं ये ले आई हूँ। और इनके साथ हम लोग कुछ और जैसे फ्रूटी और पैसे वगैरह दे देंगे। आजकल देखिए बच्चों को लगता है अच्छी अच्छी चीज़ें लेनी। और यहाँ पर है ना ये मैं पूरे का पूरा ना पैकेट ही ले आई थी, पर उसमें ना चार ब्लैक कलर के थे और माता के जो शुभ का काम होता है उसमें देखिए ब्लैक ब्लैक तो नहीं चलता, तो मैंने वो चार निकलवा के और चार ही अच्छे से रंगीन वाले ले लिए थे। तो यहाँ पर मैं पूरे बारह तेरह चौदह चौदह ही हो गए थे मेरे पास, है ना। तो बस जी रात को तो और कुछ भी शूट नहीं करा था, बहुत ज़्यादा थकान हो गई थी और सुबह बहुत जल्दी उठना था क्योंकि नवमी को मतलब हमारे कन्या पूजन होता है, कन्या पूजती हैं और है ना हमें आज जाना भी है। दोपहर का भी लंच है हमारा कहीं पर कहीं पर क्या हमारे फैमिली मतलब फैमिली मेम्बर ही हैं वो, बिल्कुल फैमिली जैसे ही हैं, तो उनकी आज बेटी की है ना सगाई है। तो और शाम को उन्हीं के यहाँ है ना माँ माता की चौकी मतलब माता का जगराता, किसी के यहाँ जागरण बोलते हैं तो वो है। तो दोनों टाइम का है, पर यह है देखिए आज इतना बड़ा वो है, व्रत खुले हैं आठ दिन के, तो कन्या तो पूजन करना ही था, तो पर कुछ भी हो देखिए भोग तो बनाना ही है। यहाँ पर मैंने फटाफट से हलवा बना लिया, उसको कैसरोल में मैंने ट्रांसफ़र कर दिया। इतना ही बनाया है जितना मुझे ज़रूरत है, ज़्यादा नहीं बनाऊंगी क्योंकि देखिए रखा रहेगा। और भोग भाग की ऐसी चीज़ें ना तो देखिए फेंकी जाए नहीं, फेंकनी ही चाहिए और ना ही है ना उनको वेस्ट करना चाहिए। जितना ज़रूरत हो भोग वगैरह की चीज़ें उतनी ही इस्तेमाल में कर लेनी चाहिए। तीन प्लेट लग जाएंगी सांझी माता की, अपनी मैया रानी की, लड्डू गोपाल जी की और एक गाय की, है ना। क्योंकि आजकल के देखिए बच्चे ऐसे ही हैं, छोटे छोटे बहुत कम खाते हैं, तो मैं एक गाय की थाली लगा देती हूँ तो हो जाता है। तो बस यहाँ पर देखिए मैंने वो जो मैंने हलवा था वो भी कैसरोल में ट्रांसफ़र कर दिया, थोड़ा गर्म और मुलायम बना रहता है। और मैं चाशनी वाला बनाती हूँ, पानी गर्म करके, बहुत ही अच्छा बनता है। और है ना आप दो घंटे बाद भी खाएंगे बहुत ही मुलायम बनेगा। जैसे भंडारे में या हलवाई वगैरह बनाते हैं ना, मैं उस तरीके का ही हलवा बनाती हूँ। बस अब ऐसी आदत पड़ गई, अब दो तीन बार मेरे यहाँ है ना हलवाई आए थे तो उन्होंने इस तरीके से बनाया था, तो वही आदत पड़ गई है, वही जो चीज़ हम खाने लगते हैं ना, वही मुँह लग जाती है। बहुत टेस्टी सा मैंने हलवा बना के रख दिया है, छोले उबाल लिए और यहाँ पर पूरी का आटा बाँध लिया है। फिर मैंने ना ये टमाटर, हरी मिर्च ये पीस लिए। बच्चे खाएँगे तो मैं ज़्यादा तीखा इसमें नहीं रखूँगी, बट ये है कि हाँ ऐसा रखूँगी कि बच्चे दोबारा मांग के खाएँ। वैसे तो खाते ही नहीं है क्योंकि सुबह जल्दी भी क्यों ना आ जाए, उनका यही रहता है कि एक दो घर झीम के ही आते हैं। चलिए कोई नहीं, बस उनका तो भोग लेना ही बहुत होता है। और यहाँ आपको जल्दी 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 दिख रहा होगा, बाकी जल्दी कुछ नहीं होता है ना, बहुत जल्दी उठना पड़ता है। आज मैं सुबह पाँच बजे उठ गई थी, पाँच बजे उठ के बस थोड़ा सा पानी वगैरह पिया, चाय पी और मेरा गला बिल्कुल है ना बहुत लापरवाही कर रही हूँ। मुझे लग रहा है कि कुछ ज़्यादा बुखार वगैरह मेरे होगा, क्योंकि मैं ना दवाई ले लेके ना काम कर रही हूँ। तो खैर आज भी मेरे को इस टाइम फिर से ऐसा लग रहा है जैसे मुझे फीवर चढ़ेगा, पर सब कुछ एक तरफ करके फ़िलहाल तो मुझे मेरा टारगेट मुझे काम दिख रहा है, क्योंकि ये ज़्यादा ज़रूरी है। तबीयत को तो थोड़ी देर बाद भी देखा जाएगा। खुराक रखी है वो ले लूँगी। खुराक मतलब मेरी दवाई की खुराक, हमारे यहाँ खुराक ही बोलते हैं, एक खुराक या दो खुराक देखिए बोलते होंगे, क्योंकि डॉक्टर वगैरह खुराक ही बोलते हैं। जो होम्योपैथी के आयुर्वेदिक के होते हैं ना वो खुराक ही बोलते हैं ना, तो वो रखी है तो, पर अभी तो कुछ नहीं लेना है मुझे। और हस्बैंड जी कह भी रहे हैं कि बादाम खा के तुम खुराक मतलब अपनी जो दवाई है ना वो ले लो, पर अभी तो मुझे कुछ नहीं दिख रहा है, क्योंकि नहाते धोते झाड़ू पोछा बर्तन करते करते ना, वैसे तो मैंने रात को सारे ही बर्तन कर दिए थे, पर ये है ना कि देखिए जितने मतलब सिंक है ना कभी खाली नहीं रहता है ना, जो हमारे किचन का सिंक होता है, चाहे हम बिल्कुल एक एक बर्तन ही साफ़ करके रखें, फिर भी दूध वगैरह के, चाय के ये झूठे थोड़े बहुत दो चार बर्तन हो ही जाते हैं। तो वो करते करते ना मुझे आ, सात ही बज गए। पर ये इस जिस टाइम मैं बना रही हूँ तो सवा सात का टाइम है, और है ना मैं अभी तैयारी कर रही थी, इतने में ना लड़कियों ने घंटी बजा दी कि आंटी आप खिला दो। मैंने कहा बेटा अभी दस मिनट लगेगा, बोले हम इंतज़ार कर लेंगे। तो वो बाहर बैठ गई थी, मैंने फिर उनके पैर वैर धुल के जल्दी से पोंछा मारा और फिर उन्हें बिठा दिया। यहाँ पर छोटी छोटी प्लेटों में लिया है, पर यहाँ उनको छोले इतने अच्छे लगे तो उन्होंने दोबारा मांग के खाए। तो बोल रही थी कि ना एक जगह और खा के आए, पर आपने छोले बहुत ही टेस्टी बनाए हैं। मैं बोल रही हूँ ना मतलब इतने प्यार से इतने अच्छी तरीके से बनाए कि मांगने वाला दोबारा मांगे। और ये बच्चे हैं ना अपने आप ही मेरे हर साल आ जाते हैं। तो यहाँ पर बस हस्बैंड जी कर रहे हैं तिलक और ले रहे हैं आशीर्वाद, और बच्चे भी है ना कन्याएँ हैं ना आशीर्वाद भी खूब अच्छी तरह देती हैं, हम्म, हाथ लगा लगा के सिर पे। और फिर बस मैंने उनको जो फ्रूटी दस दस रुपये और वो जो रबड़ बैंड थे वो दिए थे।
तो कुल मिलाकर छः बच्चे ना जिम गए थे और दो तीन घर के हैं तो वो आने अभी बाकी हैं। तो इस तरीके से हमारे आराम से ना आठ नौ हो जाते हैं। फिर मैंने गाय की थाली लगाई दी थी। तो अगर वो कुछ छोड़ते भी हैं तो फिर भी कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि गाय को हमने खिला दिया है। और वैसे आज बिल्कुल भी नहीं किसी ने छोड़ा है और ये इनके ना बच्चों की ही प्लेटें थी तो मैं इनको मांज रही हूँ। तो ये मैं ना अब मतलब अपनी जो, अब मैंने जो बर्तन है ना वो थोड़े से अब रख दिए क्योंकि अब मेरी जो हेल्पर है वो मांज देगी। बाकी ये हैं, ये कन्याओं के हैं तो ये जो उनके भोग लिया था ना, ये वो बर्तन है तो ये मैं खुद ही मांज के रखूँगी। हो गया था, भोग वगैरह मैंने लगा दिया था फटाफट से। और हाँ, आज तो मतलब ऐसा हुआ कि बच्चे आके बैठ गए तो मुझे भोग का पहले अलग ही निकालना पड़ा। पहले आज कन्याओं को जिमाया, उसके बाद भोग लगाए। तो आज माता रानी को यही मंजूर था और ऐसा कुछ नहीं होता। अगर ऐसी कोई इमरजेंसी आती ना तो हम भगवान के नाम का पहले अलग ही उठा के रख दें एक तरफ, फिर आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो वो भोग हमारा उस नाम का अलग निकल चुका है। और देखिए फिर तो आप लगा दें, कोई दिक्कत नहीं होती। और आज ऐसे ही हुआ तो फिर भोग वगैरह लगा देता है। यहाँ मैं अब बेटा जाने के लिए हो गया तैयार, उसका वो तो कोचिंग जाएगा, उसका छुट्टी नहीं है। तो इस टाइम बज रहे हैं साढ़े आठ पूरे, उसको दे दिया लंच वंच खाने को भी दे दिया है। तो यहाँ पर मैंने उसकी पूरी लगा दी है, टिश्यू रख दिया है फॉइल के अंदर। जितना भी एक्स्ट्रा ऑयल होगा ना तो वो निकल जाएगा। यहाँ थोड़ा सा अचार रख दिया है। इतने दिनों से ना मैंने अचार भी नहीं खोला था, इस अचार की बहुत ही अच्छी खुशबू है। खुलते के साथ ही ना पूरी किचन में इसकी खुशबू फैल जाती है। तो आज रखा है ये छोले के साथ है ना बहुत ही अच्छा लगेगा। और सच माने छोलों की शक्ल है ना इतनी अच्छी लग रही थी, पर मैं ना वीडियो ही बनाने भूल गई क्योंकि दिमाग पर प्रेशर बहुत था ना, क्योंकि जाना भी है और अभी है ना हमें जो माता जी हैं उनको भी थोड़ा सा खिसकाना है, क्योंकि अब जो पट्टे पे बैठी थी उसको है ना खिसका देना चाहिए। फिर तो चाहे आप थोड़ी देर बाद उनको आ, मतलब सामान हटाना शुरू कर दें, पर थोड़ा सा जो जो चौकी होती है ना उसको मैंने हस्बैंड जी को कह दिया, मैंने कहा आप खिसका दो। तो खिसकाने से क्या होता है ना, फिर आप आ, मतलब सामान मतलब खिसकाने से ही होता है कि बस अब माता जी जाने के लिए तैयार है या फिर जा चुकी हैं, है ना। तो यहाँ पर सबको दे दिया था, मैंने अभी नहीं लिया है, मेरा बिल्कुल भी मन नहीं है, मैंने चाय पी और अभी मुझे दवाई लेनी है, है ना। पर मुझे कपड़े दिख रहे थे बहुत ज़्यादा, तो अब मैं आ गई कपड़ों पे, थोड़े कपड़े धोऊंगी, थोड़े क्या बहुत ही ज़्यादा कपड़े हो गए। तो और फिर उसके बाद मैं चलूँगी मंदिर में, मंदिर में बहुत सारा टाइम लगने वाला है। और फिर हमें तैयार होके जाना है जहाँ पे रिंग सेरेमनी है वहाँ पे। ठीक है जी। तो बस यहाँ पर मैंने कपड़े है ना आज मशीन में ही धोए हैं। आज मेरी बैठ के झकोलने की बिल्कुल इच्छा नहीं हो रही थी, क्योंकि दो तीन दिन से लगातार है ना काम ही काम। और अभी कल दशहरे वाला दिन भी हमारा बहुत ज़्यादा बिज़ी रहने वाला है, क्योंकि हमारे एक तो सात घर हैं तो सातों घरों में एक दूसरे के यहाँ जाके हमारे पूजा होती है और दही का भोग लगता है है ना? और फिर दशहरे वाले दिन जो मेरे जेठ हैं, उनके पोते का बर्थडे भी होता है तो सारा दिन बस ऐसे ही निकल जाएगा। वहाँ पर खाना होगा और यहाँ पर देखिए मैंने सबसे पहले ना सांझी जो होती है ना, वो सबसे पहले उतार देनी चाहिए, है ना? तो हमारे ना सांझी जो होती है, सांझी माई जो हम रखते हैं तो सबसे पहले उनको हमें सहलाने के लिए, सहलाना मतलब हमें गंगा जी में सहलाना पड़ता है। तो वो सॉरी गंगा जी नहीं, बहती नदी है ना तो हमारे नहर है यहाँ पे आसपास तो वहाँ पे हम इसको सब, इनको सबसे पहले सहला देंगे। और जो भी इनका सामान है ना, वो मैंने एक थैले में रख दिया है। और जो भी आठ नौ दिन माता जी के उसमें जोत वगैरह, फूल, जो भी कुछ इस्तेमाल आया वो सब कुछ नहर में अब जाएगा, है ना। तो यहाँ पर सांझी माता की मैंने प्रार्थना करके, है ना तो वो रख दिए यहाँ पे चाँद, सितारे सब कुछ मतलब इन्हीं के साथ ही जाएँगे। और ये ना जल्दी से भेजने होते हैं। बोला जाता है भाई मैं भी शुरू से बड़ों ने यही बोला है कि ना फटाफट से इनको मतलब ज़्यादा टाइम तक सांझी माता जो है ना रखनी नहीं चाहिए। और यहाँ पर मेरे किसी का फ़ोन आ गया तो मैं बात कर रही हूँ। मेरी जेठानी जी का ही आ गया था कि है ना इतने बजे चलना है। तो मैंने कहा अभी तो मेरा कुछ काम ही नहीं हुआ। बोली नहीं कर ले तू काम, थोड़ी देर से चल पड़ेंगे। मैंने कहा ठीक है। तो बस जी यहाँ पर मैं ये सारा काम निपटाऊँगी क्योंकि आने के बाद तो पता नहीं कितना टाइम लगेगा, तीन चार कितने बज जाएँगे। तो बस यहाँ पर देखिए ये हमने खिसकाई दी थी तो अब ये आराम से आप ये आ, मतलब हम लोग हैं ना ये माला वगैरह उतार लेंगे। और ये बिल्कुल अब तस्वीर चल दी है अपने स्थान पे माता जी की साफ़ कर दी है। और पता नहीं मेरी तो है ना आँखें नम हो जाती हैं जब ये जाती हैं। बेशक हमारे पास है देखिए यही मंदिर में रहेंगी अब ऊपर टंग जाएँगी पर एक होता है ना एक भवन सा लग जाता है इतना अच्छा इनका वो हो जाता है आठ नौ दिन। सुबह शाम का एक बहुत काम हो जाता है ना। तो खैर कुछ नहीं, फिर आ जाएँगी माता रानी। तो यहाँ पर देखिए सब चुन्नी वगैरह मैंने एक तरफ माता रानी को रख दिया, जो अखंड जोत थी वो हटा के मैंने एक तरफ रख दी क्योंकि वो अभी नहीं बढ़ेगी, उसमें काफ़ी सारा घी है तो मुझे लग रहा है वो आराम से रात तक चलेगी, है ना। तो यहाँ पर मैंने जो जल हमने आ, कलश जो जो कलश वाला जल था वो मैंने हस्बैंड जी को दे दिया। मैंने कहा आप है ना जो बाहर है सारे जो गैलरी वगैरह है उनमें सब में छिड़क के आओ। और उसमें जो पत्ते वगैरह होते हैं ना पान के तो उससे ले लेके ना सारे घर में मतलब जीने में जो हमारा बाहर का क्यारी वगैरह हैं और हमारी बाहर बैठक है, कमरे हैं तो मैंने कहा आप पहले बाहर से शुरुआत कर लो, फिर यहाँ से इतने मैं समेटती हूँ तो फिर यहाँ पर मैं फिर आगे का मैं छिड़क दूँगी जल। और यहाँ देखिए अखंड जोत मैंने इस पर रख दी है, अब हिल बिल जाए तो भी कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि अब ये हट चुकी है और माता रानी जा चुकी हैं तो इसलिए, और फिर पट्टा भी हिला दिया था ना तो फिर हट अखंड जोत आप उठा के रख सकते हैं। और ये जब तक चलेंगी ना मतलब।
जब तक ये जलती रहेगी हमारी अखंड जोत तो कोई दिक्कत नहीं है, जलती रहने दें, चाहे शाम हो जाए चाहे अगले दिन तक जले, इसकी कोई वो नहीं है। और बढ़ानी नहीं चाहिए, ना ही फूंक मार के बिल्कुल भी नहीं बढ़ानी चाहिए, है ना। और ना ही आ, मतलब इनको ना चलती जलती को ही बत्ती निकालनी चाहिए, बिल्कुल भी नहीं। और ये देखिए ये चार पूरी और पताशे, ये बस जो सांझी माई और ये जो मैंने थोड़ा सा है ना नहर में जाने का सामान था, वो फूल वगैरह नौ दिन के थे इकट्ठे, और इसके ऊपर रखी हैं चार पूरी पताशे। वैसे तो हलवा रखना था और मुझे याद ही नहीं रहा, मैंने हलवा ना ख़त्म ही हो गया। फिर मैंने अपनी जेठानी जी से पूछ लिया था, बोली कोई बात नहीं, पताशे पताशे कुछ मीठा ही रखना है, वो रख दिया है। एक आप सिक्का रख दें दस का, जितनी जितनी भी आपकी श्रद्धा हो, है ना, सिक्का ही रखें क्योंकि देखिए जल में जाएगा, क्यों कागज़ का रखेंगे तो वो गल जाएगा, पर सिक्का होता है ना, बच्चे होते हैं वो जिनको आदत होती है तैरने की ना, तो वो निकाल लेते हैं सिक्के, तो सिक्का ही रख दें, ठीक है, रख दें मतलब हम रखते हैं। यहाँ पर बस मैंने इतना काम समेट लिया। अब मैं जल अंदर मंदिर में और जो बाहर है वो मैं थोड़ा सा सारे में छिड़क आई, बाकी का हस्बैंड जी ने छिड़क ही दिया था। और यहाँ पर देखिए अब मैं एक कपड़ा लेके जो माता का ये दरबार लगाया था ना, चौकी वगैरह लगाई थी, यहाँ से मैं थोड़ा सा साफ़ कपड़े से लेके ये जितना भी है ना ये मैं हटा दूँगी। झाड़ू अभी नहीं लगाऊँगी क्योंकि अभी मुझे होगी देर, अभी मुझे जाना है और अभी कपड़े भी मेरे सूखने, मेरे सुखाने मतलब बाकी हैं। तो जी बस, और ये जो फिर झाड़ू तो मैं ना दोपहर में आके ही लगाऊँगी, और अभी एकदम मैं झाड़ू के हाथ भी नहीं लगाऊँगी ना मंदिर में लेके आऊँगी, क्योंकि अभी अभी तो माता रानी गई हैं। और बस माता रानी को जहाँ से उतारा था वहीं पे उन्हें विराजित कर दिया है। और अभी और जो जॉब हमने करे थे वो हमने ऊपर उठा के रख दिए हैं, वो आएंगे अब दशहरे पे काम, ठीक है, क्योंकि दशहरे पे कान के ऊपर रखने में काम आते हैं ना। और यहाँ पे सारे पात्र जो हैं सब इकट्ठे कर लिए, बहुत सारे हो गए इकट्ठे, क्योंकि भगवान जी भी नहाए थे और जो जल कलश वाला वगैरह सब वो करा था। और देखिए जो मतलब देखिए सारा तो छिड़का नहीं जाता है ना कलश में जो होता है, जितना भी बचे ना थोड़ा सा जितना भी बचे तो वो आप उसमें जो आपके तुलसा जी है ना उसमें भी सहला सकते हैं उस जल को। तो यहाँ पे हो गया अभी फ़िलहाल मंदिर का काम, तो लगा दिया है पर्दा। तो चलते हैं, तो चलते क्या है, मैं तो आ ही गई। और मैं आने के बाद मैं दिखा रही हूँ, मैं ये साड़ी पहन कर गई थी और इतनी जल्दबाजी हुई, इतनी जल्दबाजी हुई, मैं बिल्कुल भी शूट नहीं कर पाई। ये आने के बाद है और बज रहे हैं सवा चार, थोड़ी देर दस पंद्रह मिनट लेटूंगी, उसके बाद मंदिर में फिर से जाऊंगी, आरती वगैरह करूंगी, झाड़ू लगाऊंगी, पातर मांजूंगी, बहुत सारे काम हैं, ठीक है। और ये देखिए अभी तक ही मेरी अखंड जोत है ना जो जल रही है, थोड़ी सी और है, मुझे लग रहा है जलेगी थोड़े टाइम तक, तो खैर कोई बात नहीं, जल रही है तो जलती रहने दो।
और बहुत अच्छी जली हैं। यहाँ पर बस मैं अब आरती वगैरह कर लूँगी। और बस ये ना मैंने बत्ती ऊपर करी है ना नीचे करी है, बस जैसी है वैसी। और घी भी कोई ज़रूरत नहीं मतलब घी की भी कोई ज़रूरत नहीं क्योंकि घी हमें ख़त्म ही करना है। देखिए अगर ज़्यादा दिक्कत हो रही है तो ये आ, वैसे तो खैर मुझे कोई दिक्कत ही नहीं होती है ना। मेरे हमेशा ही आ, मतलब शाम तक रात तक ये जो अखंड जोत है ना वो जलती रहती हैं जिस दिन हम ये चौकी वगैरह हटा देते हैं। तो यहाँ खिसका दिए इधर। अब करूँगी मैं अपनी आरती है ना? उसके बाद दूध वगैरह मंगाऊँगी वो उबाल दे के जाऊँगी और मैं शाम के जाने की फिर से करूँगी तैयारी। और यहाँ देखिए कितना सूना सूना सा लग रहा है ना। अभी कल तक तो कितना भरा भरा था, कैसे सुबह शाम की आरती, पाठ पूजा है ना, और अब बिल्कुल सुनसान, बहुत अजीब सा लगता है, मुझे तो बहुत अजीब लगता है। एकदम माता रानी चली जाती हैं और खैर कोई नहीं, चलिए अब अपने आगे के काम पे चलते हैं।
हमारे यहाँ दशहरा जो भी होगा मैं दिखाऊँगी आपको। तो दूध मंगाऊँगी, मुझे जमानी है दही, क्योंकि हमारे दही का भोग लगता है दशहरे पे। तो और अभी फिर से हमें जाना है, जहाँ पे हम सुबह गए थे मतलब हमारे फैमिली मेंबर ही हैं। उनकी बेटी की रिंग सेरेमनी थी तो वो थी। खाना मैंने बताया था, बहुत थोड़ा सा बना था। और अब रात को उन्हीं के ही माता रानी का जागरण है तो वहाँ जाना है। अब देखती हूँ, आठ बजे के आसपास जाएँगे और कब आना होता है। थोड़ी सी तैयारी मुझे करके जानी पड़ेगी, इसलिए दूध वगैरह मंगा के गर्म करके उबाल दे के चली जाऊँगी। आने के बाद ग्यारह, साढ़े ग्यारह तो बज ही जाएँगे। तो जामन मैं लगा दूँगी आके दही जमाने के लिए। और देखते हैं और क्या क्या बताशे मंगाने हैं, मीठे वाले बताशे। जैसा भी होगा आपको दिखाऊँगी, है ना जी? तो जी थोड़ी देर में मिलती हूँ या फिर सीधा सुबह मिलती।